नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net hindi की तैयारियों के अंतर्गत दोस्तों हमने इससे पहले जो हमारे उपन्यास थे हमारे पाठ्यक्रम में शामिल, उनके बारे में हमने डिस्कस कर लिया था। उसमें हालांकि हमारे दो उपन्यास बच गए हैं, उनको हम एग्जाम के ठीक पहले करेंगे। अभी हम आज से जो स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों, वो कर रहे हैं हम हमारे जो हिंदी नाटक पाठ्यक्रम में शामिल हैं बारह तेरह, उनके बारे में हम देखेंगे। तो आज हम पढ़ेंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र का जो नाटक है Andher nagri, उसके बारे में, क्योंकि ये पहला ही नाटक है जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। भारतेंदु के हालांकि दो नाटक लगे हैं, भारत दुर्दशा और Andher nagri. तो आज हम पढ़ेंगे Andher nagri. तो दोस्तों यहाँ पर आप पिक्चर देख रहे होंगे, एक इमेज मैंने लगाई है। तो ये हमारा सौभाग्य है कि हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय में हमें इस नाटक को अभिनीत करने का मौका मिला। तो अगर आप चाहते हैं दोस्तों कि आपके लिए मैं ये हमारा जो नाटक हमने मंचन इसका किया था, इसको लेकर अपलोड एक वीडियो करूं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देख लेते हैं Andher nagri जो नाटक है उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कब इसका रचनाकाल है और ये किस तरीके का नाटक है। तो देखिए इसके जो नाटककार हैं ये तो मैंने आपको पहले भी बता दिया कि भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं और गद्य पद्य मिश्रित ये नाटक है इनका। मतलब क्या है कि ये गद्य और पद्य दोनों विधाओं में एक तरीके से ये दोनों चीज़ें इसमें क्या है, मिश्रित हैं, है ना, मिली हुई हैं, गद्य भी है और पद्य भी है। तभी आप देखते हैं बीच में गद्यात्मकता भी आएगा और बीच में जो महंत हैं, गुरु है मतलब जो, उसके संवादों में आपको बहुत जगह क्या दिखेगी, उसमें पद्यात्मकता दिखेगी। तो इसलिए इसको क्या कहा जाता है कि ये गद्य और पद्य मिश्रित नाटक है। उसके बाद देखिए इसका जो रचनाकाल है ये 1881 है। तो बहुत बार भारतेंदु हरिश्चंद्र के जो नाटक हैं उनको क्रमानुसार रखने को कहा जाता है। तो हमें प्रत्येक इनके जो नाटक हैं उनके हमें क्या होना चाहिए, एक तो उसके प्रकार वो क्या किस प्रकार के हैं, चाहे प्रहसन है, चाहे चाहे भाण है, या फिर गीति नाट्य है, या नाट्य रासक है। तो इस तरीके से भी इन्होंने अलग-अलग तरीके से लिखे हैं। जो नाटक के प्रकार हैं ये हम पढ़ेंगे, जो आपका काव्यशास्त्र है वहाँ पर हम नाटकों के प्रकारों को भी पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो भारतेंदु हरिश्चंद्र को हम पढ़ रहे हैं तो हमें यहाँ पर इनके नाटकों के प्रकारों के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए और साथ ही साथ उनका रचना काल क्या है वो भी पता होना चाहिए, क्योंकि क्रमानुसार प्रश्न कहाँ से पूछ लिए जाए कोई नहीं जानता है। तो जो भी हमें डेट जहाँ पर मिल रही है, जिस भी रचना का बारे में पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहली बात तो ये आती है वो कब लिखी गई है, ये याद करना ज़रूरी है, ठीक है। फिर देखिए प्रकार मैंने पहले भी बता दिया। तो इसका जो प्रकार है देखिए Andher nagri का, ये है प्रहसन। तो देखिए प्रहसन का मतलब होता है व्यंग्य करना, एक तरीके से मजाक के तौर पर एक तीखा व्यंग्य करना, उसको प्रहसन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और जो अंधेर नगरी से ही पता चल रहा है, अंधेर नगरी चौपट राजा, है ना। तो इसका मतलब क्या है कि अपने आप में ही ये क्या है, व्यंग्य है और प्रहसन है ये, ठीक है। फिर इसका जो विषय है देखिए वो क्या है, अयोग्य शासक की मूर्खतापूर्ण नीतियों और उनसे उत्पन्न समस्याओं को व्यंग्यात्मक शैली में प्रस्तुतिकरण। तो देखिए ये बहुत ज़रूरी है।
जितने भी नाटक हैं उसका विषय क्या है, तो जितने भी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने नाटक लिखे हैं देखिए सबसे सबका क्या है, कहीं ना कहीं जो शासन व्यवस्था है उसके ऊपर ही उन्होंने मतलब लिखने की कोशिश की है, या यूं कहें देश प्रेम के प्रति या देश के प्रति जो राष्ट्रीयता की भावना है उनकी, है ना, उसके ऊपर इन्होंने ज़्यादातर नाटक लिखे हैं, सिवाय एक जो इनका नाटक है चंद्रावली, तो वो क्या है, वो थोड़ा सा इससे भिन्न है। उसका विषय क्या है कि वैष्णव भक्ति और प्रेम तत्व का उसमें चित्रण मिलता है। बाकी जो जितने भी इनके नाटक मिलते हैं उनका सबका विषय क्या क्या है, क्या है कि उसमें जो देश की स्थिति के बारे में इन्होंने ज़्यादा कर उसमें लिखा हुआ है, ठीक है ना। इस नाटक में देखिए कितने दृश्य हैं, छह दृश्य हैं। तो छह दृश्य हैं, ये भी पूछा जा सकता है। कहाँ से प्रश्न किस तरीके से बनता है, हमें हर तरीके से उसको याद करना बहुत ज़रूरी है। तो नाटक के जो दृश्य कितने हैं, छह दृश्य हैं। तो ये क्रमानुसार कौन कौन से हैं ये भी आपको देखने पड़ सकते हैं, क्योंकि इन्होंने जो नाटक हैं उनको अंकों में न रख कर क्या किया है, उनको दृश्यों में रखा है, ठीक है। किस दृश्य में क्या चीज़ है ये भी पूछी जाती है। पीछे वाले जो अभी एग्जाम हुआ था उसमें इस तरीके से प्रश्न पूछा गया था कि अंत में जो राजा है या उसको फांसी कहाँ पर दी जाती है, जंगल में या फिर शमशान में या कहीं दूसरी जगह, इस तरीके से दिया था। तो वो भी हमें पता होना चाहिए कि किस वाले जो इसका दृश्य है उसमें कौन सी चीज़ बताई गई है जिसके लिए ये लिखा गया था। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किसके लिए लिखा था, ये नेशनल थिएटर रंग संस्था के लिए लिखा था। तो नेशनल जो थिएटर था देखिए उसकी स्थापना भी किसने की थी, ये भी भारतेंदु हरिश्चंद्र ने ही की थी, और काशी में इसको स्थापना की थी, काशी में इसने, इसकी इन्होंने, ठीक है। तो इसका जो समय था देखिए महज एक रात में लिखा गया था ये, तो ज़्यादा टाइम इन्होंने इसको लिखने के लिए नहीं लिया, सिर्फ एक रात में इन्होंने किसके लिए, नेशनल थिएटर रंग संस्था के लिए इन्होंने इसको लिखा था। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि जो भारतेंदु हरिश्चंद्र है कितने समर्थ कवि थे कि एक रात में ही इन्होंने इतनी सशक्त जो रचना थी वो रच डाली, है ना। अब जब आप देखेंगे इस नाटक को या आप इसको पढ़ेंगे तो आपको एक बहुत रोचक नाटक लगेगा और ऐसा लगता है कि मान लीजिए वो क्या है, एक शासन व्यवस्था के ऊपर क्या है, एक तरीके से तीखा व्यंग्य है, ठीक है ना। अभी अगर कभी आपको मौका मिले तो आप इसको ज़रूर देखिएगा या फिर इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं कि इसके प्रमुख पात्र कौन-कौन से हैं और किन पात्रों के जरिए जो हमारा नाटक है वो आगे बढ़ता है। तो पात्रों का होना नाटक के लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें भी देखिए पात्रों की लगभग अधिकता ही है एक तरीके से। महंत है देखिए उसमें सबसे पहले जो सबसे विवेकशील हैं या बुद्धिमान हैं, साधु चरित्र में आस्था रखने वाले, निष्ठावान और दूरदर्शी पात्र हैं। तो महंत ही एक ऐसा पात्र है जो इसमें क्या है सबसे ज़्यादा बुद्धिमान है, है ना। जब आप देखते हैं कि जो उसके दो एक चेले होते हैं, एक जो लोभी होता है गोवर्धन दास, है ना, वो क्या होता है कि उसको पहले ही इत्तला कर देता है कि ये जो ऐसी नगरी है जहाँ पर सब कुछ आ, क्या मिलता है, टके में मिलता है। तो तभी तो बोलते हैं ना, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सेर भाजी टके सेर खाजा, ठीक है। तो इन्होंने पहले ही अपने जो शिष्य होते हैं गोवर्धन दास उसको सचेत कर दिया होता है कि ये नगरी मुझे ठीक नहीं लग रही है, जहाँ पर गधा घोड़ा क्या है बराबर ही है, सारी चीज़ें क्या है टके में मिल रही है, है ना। तो ये भी एक तरीके से क्या इन्होंने व्यंग्य कसा हुआ था।
ठीक है, तो इसलिए वो कह देता है कि यहाँ पर रहना उचित नहीं है, हमें ये नगरी छोड़ के चले जाना चाहिए। लेकिन वो नहीं जाता है, है ना, और अंत में अपनी बुद्धिमत्ता के जरिए ही वो अपने गोवर्धन को बचा लेता है। तो ये हम जब नाटक आप पढ़ेंगे तब आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से पता चलेगा कि नाटक में क्या-क्या चीज़ें हैं। ठीक है, तो महंत का पात्र किस तरीके का पात्र है, ये विवेकशील है, है ना, और साधु चरित्र में आस्था रखने वाला है, निष्ठावान है और दूरदृष्टा है। ठीक है, तो ये कुछ एक विशेषताएं भी हो सकता है पूछ ली जाएं तो इनको भी याद कर लेना है। गोवर्धन दास, तो ये महंत का शिष्य है, लोभी प्रवृत्ति वाला है और इसके माध्यम से पाखंडी साधुओं का चित्रण किया गया है। तो ये वाली लाइन महत्वपूर्ण है कि किसके माध्यम से पाखंडी साधुओं का चित्रण किया गया है भारत, सॉरी Andher nagri नाटक में। तो ये कौन सा है, ये है देखिए गोवर्धन दास। तो इसके जरिए इन्होंने क्या दिखाया है कि जो पाखंडी साधु होते हैं उनका चित्रण कैसा है, या है ना, वो कैसा है, गोवर्धन दास की तरह होता है। ठीक है, फिर आता है आपका नारायण दास, जो दूसरा इसका शिष्य है देखिए महंत जी का, है ना। फिर उसके बाद आता है चौपट राजा, जो अंधेर नगरी का क्या है, राजा है, जो शराब में डूबा रहता है, अविवेकी तथा न्याय अन्याय में फर्क नहीं समझता। तो वो क्या है देखिए, बुद्धिहीन राजा है, है ना, उसको न्याय और अन्याय में कोई भी मतलब फर्क पद पैदा नहीं होता है। तभी तो अब देखेंगे कि वो क्या है, दीवार को ही फांसी देने लग जाता है। ठीक है, तो उसके बाद अगली अगला जो पात्र है देखिए वो है फरियादी। तो राजा से ये न्याय मांगने आता है। तो ये फरियादी का मतलब ही होता है कि जो फरियाद लेकर आया हो, राजा के पास न्याय की मांग कर रहा हो, उसको क्या कहा जाता है, फरियादी। तो एक इसमें फरियादी भी होता है जिसका क्या है, बकरी मर जाती है। तो जो फरियादी है देखिए राजा से न्याय मांगने आता है, और किस लिए ये न्याय मांगने आता है कि इसकी जो बकरी है वो दीवार के नीचे दबकर मर गई होती है, और वो दीवार किसकी होती है, जो अगला पात्र है देखिए कल्लू बनिया। तो इसकी जो दीवार से क्या होता है, फरियादी की बकरी मर जाती है। उसके बाद आता है कोतवाल, जिसे अन्यायी राजा ने फांसी की सजा सुनाई थी, लेकिन फंदा बड़ा बन जाने के कारण उसे फांसी न हो सकी। तो देखिए ये जो पात्र हैं ये प्रमुख पात्र हैं इस नाटक के। ठीक है, इसके अलावा इसके अलावा अन्य जो पात्र हैं देखिए, कबाब वाला, घासीराम, नारंगी वाला, हलवाई, कुंजड़िन, चूरन वाला, मछली वाला, पाचक वाला, मुगल, जात वाला ब्राह्मण, मंत्री, सेवक, भिश्ती, कसाई, चूने वाला, कारीगर इत्यादि। तो देखिए इतने सारे जो पात्र हैं, इन्हीं पात्रों के जरिए क्या किया है भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अपने नाटक की जो कथा है उसको आगे बढ़ाया है। ठीक है, और यही पात्र, ये जो कबाब वाला, घासीराम, नारंगी, इन्हीं पात्रों के माध्यम से इन्होंने क्या बताया है कि अलग-अलग जाति व्यवस्था के लोग क्या हैं, एक जगह रहते हैं। ठीक है, किस तरीके से अलग-अलग जातियों में भी अलग-अलग चीज़ें इन्होंने बताने की कोशिश की है। ठीक है, तो ये अन्य पात्र हैं, हो सकता है इन पात्रों के बारे में पूछा जाए कि ये किस नाटक के प्रमुख पात्र हैं, तो इसके बारे में हमें थोड़ी सी जानकारी रखना ज़रूरी है। ठीक है, अब आता है देखिए इसकी समीक्षा के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं कि रचना जो इस नाटक की रचना है वो कैसे इन्होंने की है कि बिहार के किसी रजवाड़े को आधार बनाकर की गई है। तो कहा यह जाता है कि बिहार का कोई राजा था, उसको देखकर, उसको आधार बनाकर क्या किया था इन्होंने, इस नाटक की रचना की थी। जो राजा क्या था, मूर्ख था और विवेकहीन तथा अस्थिर था। ठीक है, कैसा राजा था, मूर्ख और विवेकहीन, है ना, कि जब राज्य का राजा ही भ्रष्ट हो जाए, अविवेकी हो जाए, है ना, जो प्राचीन समय में जो चीज़ें थी उनका ही उपभोग करने लग जाए, तो उसके बाद क्या हो जाता है कि उस राज्य का विनाश संभव होता है। ठीक है, तो यही चीज़ें, मूर्खता, विवेकहीनता, अस्थिरता, ये सारी चीज़ें क्या थी उस राजा में थी, चौपट राजा में। आगे देखिए, परंपरा से प्राप्त धन दौलत का आराम से उपभोग व जनता का शोषण। तो ये मैंने पहले भी बता दिया कि जो पूर्वजों से मिला है बस उसी को आप ऐंठते रहो और बढ़िया से आप अपना जीवन यापन करते रहो। जनता मर रही है, जी रही है, उससे आपको कोई लेना देना नहीं है, बस आपको अपने ऐशो आराम से मतलब है। ठीक है, आपकी अपनी जो नैया पार लगनी चाहिए। गरीब जनता मरे जिए, उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है। और ये आज की शासन व्यवस्था पर भी एक तरीके से इन्होंने व्यंग्य कसा है और आज भी ऐसा लगता है कि प्रासंगिक है ये हमारा जो नाटक है। ठीक है, आज भी हम देखते हैं कि जो शासक है उसको नीचे अपने जो जनता है उसे कोई लेना देना नहीं है, उसके लिए जो नीतियाँ बन रही है उससे वो भी क्या है, अपने हित के लिए ही वो बना रहे हैं। तो ये है इस नाटक के बारे में थोड़ी सी चीज़ें। आगे देखिए कि सभी को अंधे की लकड़ी से हाँकने का प्रयास, जो मैंने पहले भी कहा कि सभी को एक ही चीज़ में, एक ही तराजू में रखना, मतलब ठीक है, जैसे मैंने पहले भी बोला कि गधे घोड़े अंधे सब एक साथ ही बराबर हैं भाई, है ना, टके सिर बाजी टके सिर खाजा। तो ये चीज़ है, ये मेन मेन चीज़ें हैं जो इस नाटक के जरिए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने बताई है। अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसके जो छह अंक हैं उसके लिए उन्होंने दृश्य शब्द का प्रयोग किया है। तो हो सकता है इस तरीके से भी प्रश्न बन जाए कि दृश्यों के लिए, सॉरी, अंकों के लिए दृश्य का प्रयोग किस नाटक में किया गया है, तो वो है आपका अंधेर नगरी। तो कितने हैं, छह इसके दृश्य हैं। देखिए पहले दृश्य में क्या है, देखिए महंत अपने दो शिष्यों के साथ दिखाई पड़ते हैं तथा वे अपने शिष्यों को नगर में भिक्षा मांगने भेजते हैं। गुरुजी गोवर्धन दास को लोभ के बुरे परिणाम के प्रति सचेत करते हैं। तो यहाँ पर लोभ हो गया है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। जो गुरुजी हैं, देखिए जो महंत जी हैं, मतलब वो क्या कर देते हैं, गोवर्धन दास को सचेत कर देते हैं जो लोभ है उसके बुरे परिणामों से, कि लालच बुरी वाला है, इसमें अगर आप फंसोगे तो आपके लिए ही ये क्या होगा, घातक सिद्ध होगा। तो ये पहले ही इसके चैप्टर में हमें देखने को मिल रहा है और यहीं से हमें जो महंत जी हैं उनके चरित्र के बारे में पता चल रहा है कि वो किस तरीके के हैं, बुद्धिमान हैं, विवेकी हैं और दूरदृष्टा हैं। वो इसलिए कह रहे हैं कि जो महंत है, है ना, कि जो गोवर्धन दास है वो क्या है, लोभ प्रवृ-, लोभी प्रवृत्ति का, और इसलिए बोल रहा है कि वो क्या है, लोभ के परिणाम जो है वो बुरे होते हैं और उसके प्रति हमें सचेत रहना चाहिए। ठीक है, दूसरे दृश्य में क्या होता है, देखिए शहर के बाजार का दृश्य है।
दूसरा दृश्य क्या है? शहर के बाजार का दृश्य है, जहां सब कुछ टके सेर बिक रहा है। तो टके सेर वाली बात फिर से आ रही है, देखिए वही चीज़ जो सारी चीज़ें क्या है एक बराबर ही है, ठीक है। गोवर्धन दास बाजार की यह स्थिति देखकर आनंदित होता है। तो ऐसी जब स्थिति होती है तो गोवर्धन को बड़ा अच्छा लगता है कि यार सारी चीज़ें टके में मिल रही है तो क्यों ना मैं सब चीज़ों को एक साथ ही ले लूँ। तो वो क्या करता था, सात पैसे में ढाई सेर मिठाई लेकर गुरुजी के पास वापस लौट आता है। तो ये दूसरे दृश्य में होता है, उसको लगता है यार गुरु तो बेकारी पागल वालों पागलों वाली बात कर रहा है, यहाँ तो मेरे पास तो जब टके में सारी चीज़ें मिल रही हैं तो क्यों ना सब चीज़ों का जो है उपभोग कर लिया जाए, आनंद उठा लिया जाए, ठीक है। तो वो क्या कर देता है कि सात पैसे में ढाई सेर मिठाई लेकर गुरुजी के पास वापस लौट आता है। ये दूसरे दृश्य की बात होती है। फिर उसके बाद देखिए तीसरे दृश्य में क्या होता है कि महंत गुणी व अवगुणी के एक ही भाव मिलने की खबर से सचेत हो जाते हैं। तो जब उसे ये चीज़ पता चलती है कि टके में ही एक चीज़ मिल रही है महंत जी को, तो वो सचेत हो जाते हैं एक तरीके से तथा अपने शिष्य को तुरंत वहां से चले जाने के लिए कहते हैं, ठीक है। लेकिन गोवर्धन दास राज सस्ते व स्वादिष्ट भोजन के लालच में गुरुजी के साथ जाने से मना कर देता है। तो देखिए तीसरे दृश्य में ये जहां पर गोवर्धन जो अपने गुरु के साथ जाने से मना कर देता है और तीसरे दृश्य में ही वो सचेत करता है कि ऐसी नगरी में रहना उचित नहीं है जहां पर गुणी व अवगुणी एक ही हैं, मतलब सभी चीज चीज़ें बराबर हैं उनके लिए भाई, है ना। तो ऐसे नगर में अगर हम रहेंगे तो वो क्या है, वो हमारे लिए घातक ही सिद्ध हो सकता है, इसलिए ये इस नगर को छोड़ना ज़रूरी है। लेकिन गोवर्धन दास बोलता है कि ये चीज़ ठीक नहीं है और वो अपने गुरु के साथ जाने से मना कर देता है। लेकिन यहाँ पर जो उसका गुरु होता है, जो महंत होता है, वो ये कहता है कि अगर तुम तुम्हें कभी भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत होगी या कभी आपको लगे कि मेरी आपको आवश्यकता है या फिर किसी मुसीबत में फंस जाओ तो मुझे याद ज़रूर करना, गुरु ये उसको कह के चले जाते हैं। चौथे दृश्य में देखिए क्या होता है कि अंधेर नगरी चौपट राजा के दरबार और न्याय का चित्रण है। तो चौथे दृश्य में क्या होता है कि जो असली दृश्य है, जो नाटक का जो राजा है, ठीक है, जो ना, मतलब मेन है, वो क्या होता है, चौपट राजा है, उसके दरबार और न्याय का चित्रण है कि वो दरबार में किस तरीके से अयाशीपूर्ण जीवन व्यतीत करता है, है ना, और उसके बाद कैसा वो न्याय करता है जिसको न्याय और अन्याय की समझ ही नहीं है, ठीक है, और न्याय का चित्रण है तथा निर्दोष कोतवाल को फांसी की सजा सुनाए जाने का जिक्र है। तो इस वाले जो ये चौथा दृश्य है, यहाँ पर आप देखते हैं कि सबसे पहले फरियादी आता है, ठीक है। तो जब फरियादी आता है वो अपनी समस्या लेकर आता है, जिसकी जो बकरी मर जाती है कल्लू बनिए की दीवार के नीचे, तो वहाँ पर वहाँ पर उसकी जो विवेकहीनता है, है ना, वहाँ पर राजा की विवेकहीनता का हमें पता चलता है। तो इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि राजा की विवेकहीनता किस दृश्य में झलकती है और राजा किस दृश्य में आता है, तो वो चौथे दृश्य में ही राजा का जिक्र होता है। और छठवें दृश्य में भी राजा है जहाँ पर वो खुद को ही फांसी लगा देता है। तो जैसे जैसे उसको लगता है कि दीवार के नीचे उसकी बकरी मर गई है, ठीक है, तो वो क्या कर देता है कि कल्लू बनिए की जो दीवार होती है उसको पकड़ के लाया जाए। जब कल्लू बनिए के पकड़ के लाया तो क्या होता है कि वो दीवार गिरी थी, बनिए की क्या गलती है। तो उसके बाद कहता है कि दीवार को सामने पेश किया जाए। तो दीवार को कैसे पेश किया जाए, तो सबसे पहली बात तो यही है कि वो वहीं से पता चल जाता है कि वो विवेकहीन राजा है। उसके बाद वो बोलता है कि उसमें दीवार की गलती क्या है, दीवार तो ईंट और गारे की बनी होती है, चूने की बनी होती है, ठीक है, तो क्यों ना उस भिश्ती को बुला लिया जाए जिसने वो बनाई थी, या मिस्त्री जो भी है, है ना। फिर वो उसको बोल देता है, वो उस तरीके से बोलता है कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं, चूने वाले की गलती है। जब चूने वाला बोलता है तो चूने वाला बोलता है कि आगे जो है दूसरे कोई कोतवाल की सवारी वगैरह जो चल रही थी। इस तरीके से बीच में बहुत सारे लोग आते हैं, लास्ट में वो कोतवाल तक बात आ जाती है कि कोतवाल ने अपनी सवारी ऐसे निकाली थी कि मेरा सारा का सारा ध्यान बोला उस तरीके उस तरफ बंट गया, तो इसलिए मेरी जो दीवार है वो कच्ची बन गई और वो उसकी बकरी मर गई, ठीक है। तो इस तरीके से क्या कर देते हैं कि लास्ट में कोतवाल को ही वो फांसी की सज़ा सुना देता है, है ना, कि कोतवाल की गलती थी, इसने सवारी ही इतनी धूमधाम से निकाली निकाली कि जो बनाने वाले थे उनका ध्यान उस ओर बंट गया और दीवार जो कच्ची बन गई और वो गिर गई, ठीक है। तो इस तरीके से बेचारा कोतवाल उसमें फंस जाता है और उसको फांसी की सज़ा सुना दी जाती है। फिर आता है आपका पांचवा दृश्य। देखिए इसमें क्या होता है कि मिठाई खा खा कर मोटे हुए गोवर्धन दास को कोतवाल के बदले फांसी पर चढ़ाए जाने का आदेश है। अब जब पांचवें दृश्य में क्या होता है, जब उसको ले जाया जाता है, ठीक है, कि जो जहां पर फांसी दे रहे होते हैं कि जो फांसी का फंदा होता है वो क्या हो जाता है, वो खुला हो जाता है उसके लिए, कोतवाल के लिए, क्योंकि वो दुबला पतला है बेचारा, ठीक है। अब क्या चाहिए उनको कि फांसी तो देनी है, क्योंकि वो राजा का क्या है, एक न्याय है, है ना, न्याय चक्र है। तो उसमें क्या है कि जब कोतवाल को ले जाते हैं तो उसके लिए वो फंदा बड़ा आ जाता है और वो बच जाता है फांसी से। तो फिर वो क्या करते हैं कि सारे नगर में ये घोषणा या इस तरीके से फैला देते हैं बात कि जो भी इस फंदे के लिए पूरा आएगा जिसका गला, उसी को फांसी दी जाए, क्योंकि राजा के डर से वहां पर कोई भी लोग क्या था वो खाना नहीं खाते थे, है ना। तो उसके बाद जो गोवर्धन दास था वो तो लोभी था, लालची था, उसने टके सेर में सारी चीज़ें ली हुई है, खा खा के वो क्या हो गया था, मोटा हो गया था, और उसको ही कोतवाल <laughs> की जगह फांसी पर चढ़ाने की तैयारी कर दी जाती है और उसको वो ले आते हैं, ठीक है। फिर आता है आपका आखिरी दृश्य। इसमें हम देखते हैं कि ये शमशान में गोवर्धन दास को फांसी देने की पूरी तैयारी है। उसको उठा के ले ले आया जाता है कि भाई तुम ही यहाँ पर एकमात्र ऐसे व्यक्ति हो जिसका जिसकी गर्दन जो है पूरी फांसी के फंदे पर आ सकती है, ठीक है ना। तो इसलिए राजा का आदेश है कि जो भी नगर में मोटा आदमी है उसको ले आया जाए और उसी को ही फांसी दी जाए, ठीक है। तो देखिए विवेकहीनता ही है ना पूरी की पूरी कि किसी ने बकरी गिर गई किसी की तो उसमें क्या है उसको पूरे अलग ही तरीके से कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया गया, ठीक है।
तो परंतु तभी गुरुजी का आगमन होता है और उसको एकदम से अपने गुरु की बात याद आ जाती है कि गुरु ने मुझे कहा था कि कभी भी किसी मुसीबत में हो तो आप मुझे याद कर लेना। तो वो एकदम से अपने गुरु का स्मरण करता है और गुरु वहाँ पर प्रकट हो जाते हैं। और गुरु शिष्य उसके बाद क्या कर, करने लग जाते हैं कि वो राजा से कहता है कि मुझे थोड़ा सा समय दिया जाए, मैं क्या कर लूँ, मैं अपने शिष्य से बात कर लूँ दो मिनट। वो उसके कान में कुछ यूं ही फुसफुसाता है और दोनों गुरु चेला के आपस में एक तरीके से ढोंग करने लग जाते हैं कि मैं फांसी पर चढ़ूंगा, दूसरा कहता है कि मैं फांसी पर चढ़ूंगा। तो जल्दबाजी दिखाना वो शुरू कर देते हैं कि नहीं नहीं मैं नहीं मरना है। क्यों? क्योंकि गुरुजी जब राजा देखता है कि ये हो क्या रहा है सही मायने में, तो गुरु को पूछ लेता है महंत को कि आखिर माजरा क्या है, तुम लड़ाई क्यों कर रहे हो और क्यों तुम फांसी पर चढ़ना चाहते हो। तो गुरुजी अपनी बुद्धिमत्ता का परिचय देते हुए कहते हैं कि इस समय ऐसे योग बने हैं कि जो पहले फांसी पर चढ़ेगा वो सीधा स्वर्ग जाएगा। तो देखिए गुरुजी कितने बुद्धिमान व्यक्ति थे। जब स्वर्ग जाने की बात आई तो राजा एकदम से क्या हो जाते हैं कि यहाँ का राजा तो मैं हूँ, तो स्वर्ग भी मुझे ही मिलना चाहिए, इसलिए सबसे पहले फांसी पर मैं ही चढ़ूंगा। और इस तरीके से वो क्या कर देते हैं, राजा स्वयं को ही फांसी पर चढ़ाने की आज्ञा दे देता है और, और खुद ही नष्ट हो जाता है। तो इसीलिए भारतेंदु हरिश्चंद्र ने क्या कहा है कि जो महंत हैं उनके जरिए कहा है, देखिए, जहां न धर्म न बुद्धि न ही नीति न सुजान समाज, ते ऐसे ही आप हूं नसे जैसे चौपट राज। कि जहां पर धर्म बुद्धि और ये चीज़ें, नीति सुजान सही जो व्यवस्था ना हो, तो वहां पर क्या होता है कि वहां का जो शासक है वह स्वयं ही आखिर में क्या है, मिट जाता है। और यही बात चौपट राज के साथ हुई और जैसे चौपट राजा का अंत हुआ वैसे ही जो लोभी प्रवृत्ति के या जो बुद्धिहीन जो धर्म भ्रष्ट लोग जब शासन में आ जाते हैं तो अंत भी उनका ठीक वैसे ही होता है। तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इस नाटक से कहने की बात कही है कि राजा का जो है योग्य होना बहुत ज़रूरी है। तो ये बात आज के परिप्रेक्ष्य में भी कहीं ना कहीं सही है। हम देखते हैं कि हमारी राजनीति में, हमारी व्यवस्था में ऐसे लोग आ गए हैं जो हम जैसे जो ugc net या पीएचडी या रिसर्च स्कॉलर्स जितने भी हैं उनके ऊपर एक तरीके से रूल करते हैं। अगर हम उनकी डिग्रीज, डिग्रियों के बारे में देखेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारे लोग ऐसे हैं राजनीति में जो अयोग्य हैं उस पद के लिए, और वो क्या हमारे लिए सही तरीके से नीतियाँ बनाएंगे। ठीक है, तो आज भी प्रासंगिक है अंधेर नगरी, और ऐसे ही वो कहते हैं कि खात्मा होगा अयोग्य शासकों का। तो ये था दोस्तों भारतेंदु हरिश्चंद्र का जो नाटक अंधेर नगरी। बहुत रोचक नाटक है और बहुत इंटरेस्टिंग नाटक है और बहुत मज़ा आता है इसको पढ़ने में और इसका मंचन करने में। ठीक है, तो इसके बारे में कुछ एक चीज़ें और देख लेते हैं। देखिए, अंधेर नगरी नाटक की रचना भारतेंदु जी ने देशवत्सलता के उद्देश्य से की। तो देशवत्सलता मतलब देश प्रेम की भावना से इन्होंने इस नाटक का, नाटक की रचना की है। तो नाटक के उद्देश्य का जिक्र हुआ, देखिए, है ना, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र ने क्या किया है कि नाटक के उद्देश्य उन्होंने माने हैं पांच उद्देश्य। तो वो कौन कौन से माने हैं आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में, या फिर हम अंत में एक तरीके एक और क्लास उसके लिए भी लगाएंगे कि नाटक के उद्देश्य वगैरह, मतलब जो नाटक में प्रकार हैं या क्या हैं, ठीक है, जैसे नाट्यवृत्तियां हैं तो इनके इनसे संबंधित भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो इन्होंने फिलहाल पांच उद्देश्य माने हैं, जिनमें से एक उद्देश्य है देखिए देशवत्सलता। तो ये मैंने आपको बता दिया। चार कौन कौन से हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, बिहार प्रांत के किसी जमींदार के अन्यायों को लक्ष्य करके उसे सुधारने के लिए तथा नेशनल थिएटर में अभिनीत किए जाने के लिए अंधेर नगरी की रचना की गई थी। तो देखिए बिहार प्रांत के राजा थे, उनको इन्होंने क्या किया था कि उनके अन्याय को लक्ष्य करके उसे सुधारने के लिए तथा नेशनल थिएटर में अभिनीत किए जाने के लिए अंधेर नगरी की रचना की गई थी। दो चीज़ें हैं इसमें, राजा को सुधारने के लिए और दूसरा आपका नेशनल थिएटर में अभिनीत करने के लिए। तो नेशनल थिएटर की स्थापना भी इन्होंने स्वयं ही की थी, काशी में की थी। तो ये था भारतेंदु हरिश्चंद्र का जो नाटक अंधेर नगरी चौपट राजा। इसका समापन यहीं पर होता है और ये ये चीज़ें इसमें जो प्रमुख थी वो मैंने आपको बता दी। यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना ऐसी है कि इसका प्रकार क्या है, इसका रचनाकाल क्या है, इसके प्रमुख पात्र क्या हैं और पात्रों के कथन क्या हैं। कथन इतने महत्वपूर्ण है नहीं इसमें, है ना, और इसका विषय क्या है, ये चीज़ें हैं। जो ये कथन मैंने यहाँ पर महंत जी का लिखा है, हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि इन कथनों से किस नाटक का अंत हुआ है या ये कथन किसका है, ठीक है, इस तरीके से प्रश्न बन सकता है। तो I hope दोस्तों आपने ये वाला नाटक या ये वाला लेक्चर अच्छे से समझा होगा। अगर इसमें मुझसे कुछ त्रुटियां हो गई हों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।